Hello everyone and a very warm welcome to SEEKHSHA. So guys, we are here with part 31 for agriculture current affairs. Very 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 important for agriculture exams. ठीक है, इसके अंदर करंट के डायरेक्ट जो फैक्चुअल क्वेश्चंस होते हैं वो तो रहते ही हैं, करंट डिराइव्ड स्टैटिक क्वेश्चंस भी हम लोग डिस्कस इसके अंदर कर लेते हैं। ठीक है, सो काफ़ी एक इम्पॉर्टेंट लेक्चर ये आप लोगों के लिए रहेगा, स्पेशली अगर आप ibps afo का मेंस देने जा रहे हो इस साल। ओके, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा और सारे के सारे पार्ट्स जितने बच्चे ibps afo का मेंस देंगे और वो अगर ये लेक्चर सुन रहे हैं, मेरी बात सुन रहे हैं, पूरे के पूरे 31 पार्ट्स देख लो बेटा। ठीक है, पेपर देकर आने के बाद बहुत अच्छा फील करोगे, ये गारंटी है। चलिए, and again specially ibps afo का जो बच्चे पेपर दे रहे हैं उनको कहना चाहूंगा कि ये 2000 प्लस नॉन वीडियो MCQ course है एग्रीकल्चर का, इसको जाकर के ले लो। 300 रुपए की बात है, और अगर 300 रुपये भी नहीं दे सकते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, आप मुझे Whatsapp कर देना, लास्ट में नंबर दिखाऊंगा। ठीक है, लेकिन ये ले लो क्योंकि इसके अंदर क्विज फॉर्मेट में क्वेश्चंस हैं, तो एक तो आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी, आपको एक आइडिया लग जाएगा कि कितना आपको आता है, उसके बाद आपके पास डिटेल्ड सोल्यूशंस भी होते हैं, तो एक लर्निंग प्रोसेस भी आप वहां से उसको कर सकते हो। फटाफट से शुरू करेंगे, 8 क्वेश्चन देखने हैं इस लेक्चर के अंदर। पहला क्वेश्चन है, for which among the following India is a net importer. ठीक है, पीआईबी में से ये डायरेक्टली क्वेश्चन हमने पिकअप किया है। पीआईबी के अंदर ना जो राज्यसभा लोकसभा में क्वेश्चंस वगैरह होते हैं उसके आंसर्स मिनिस्टर्स करते हैं, तो इस तरह के फैक्ट्स बहुत बार आते हैं। ठीक है, एक बार नहीं कई बार आते हैं। ठीक है, तो इनमें से इंडिया सबसे ज्यादा इंपोर्ट, मतलब नेट इंपोर्टर, नेट इंपोर्टर का क्या मतलब हो गया कि हमारे इंपोर्ट जो हैं वो एक्सपोर्ट से ज्यादा हैं इस पर्टिकुलर आइटम के लिए। ठीक है, हमारे इंपोर्ट जो है वो एक्सपोर्ट से ज्यादा हैं। तो राइस, वीट, पल्सेस, राई, बाजरा किसके लिए हम नेट इंपोर्टर हैं? ठीक है, for which among the following India is a net importer, A B C D E. तो यहाँ पर आपका जो सही जवाब हो जाएगा वो क्या होगा, तुक्केबाजी का स्कोप नहीं होता बेटा। ठीक है, पल्सेस, पल्सेस के अंदर हम नेट इंपोर्टर हैं क्योंकि जो हमारी डोमेस्टिक प्रोडक्शन है ना वो हमारी डोमेस्टिक डिमांड से कम है। जाहिर सी बात है कि अगर हमारी प्रोडक्शन हमारी डिमांड से कम है तभी तो हम इंपोर्ट करेंगे ना, अगर हमारी प्रोडक्शन डिमांड से ज्यादा होगी तो हम क्यों इंपोर्ट करेंगे। तो पल्सेस में हम नेट इंपोर्टर हैं। तो वीट, राइस, बाकी के फूड ग्रेन्स जैसे कि राई, मेज, सोरगम, बकवीट, ज्वार, बाजरा, रागी, ठीक है, तो नेट एक्सपोर्टर हैं हम वीट, राइस और फूड ग्रेन्स के केस में। ओके, और इंपोर्ट क्योंकि बहुत कम होता है इन आइटम्स का, इसीलिए हम नेट एक्सपोर्टर हैं। पल्सेस की बात करें तो डोमेस्टिक डिमांड हमारी प्रोडक्शन से ज्यादा है, इसीलिए हमें इंपोर्ट करना पड़ता है। ये डायरेक्ट क्वेश्चन पेपर के अंदर बेटा पूछे जाते हैं।
सेकंड क्वेश्चन के ऊपर आ जाओ। Beneficiaries claiming benefit under the scheme animal husbandry infrastructure development fund are given an interest subvention of, ठीक है। तो अगर कोई animal husbandry infrastructure development fund के अंदर, अ, सरकार से लोन ले रहा है तो उसको इंटरेस्ट सबवेंशन दिया जाता है, तो कितने परसेंट का इंटरेस्ट सबवेंशन उसको मिलता है? दो परसेंट का, तीन परसेंट का, चार परसेंट का, पांच परसेंट का, या नन ऑफ द अबव। ये इंटरेस्ट सबवेंशन वाला जो वैसे पॉइंट है ना, ये ऑलमोस्ट, अ, सबके लिए सेम ही रहता है, है ना। जितने भी आप क्वेश्चंस देखते हो ना, सबके अंदर ही ऑलमोस्ट सेम रहता है, अ, चाहे वो, वो आपका किसान क्रेडिट कार्ड वाला हो या बाकी के जो इंटरेस्ट सबवेंशन के स्कीम्स चलते हैं एग्रीकल्चर के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर आपका क्या आंसर हो जाएगा बेटा सही, अगर आपने इसको गेस किया होगा तो ऑप्शन बी थ्री परसेंट, तीन परसेंट का इंटरेस्ट सबवेंशन मिलता है बेनिफिशरीज को अगर वो animal husbandry infrastructure development fund के अंदर काम कर रहे हैं। थर्ड क्वेश्चन के ऊपर आ जाओ जी। थर्ड क्वेश्चन अगेन एक फंड के ऊपर है। क्वेश्चन क्या कहता है कि एक फंड है आपका DIDF, DIDF यानी कि dairy processing and infrastructure development fund, ठीक है। फिर एक क्वेश्चन में क्या गिवन है कि इसका ऑब्जेक्टिव क्या है कि मिल्क प्रोसेसिंग को स्ट्रेंथन करना है, ठीक है, वैल्यू एडिशन लेकर के आनी है, चिलिंग फैसिलिटीज ताकि मिल्क को लंबे समय के लिए प्रोटेक्ट किया जा सके। तो ये जो फंड है ये कितना इंटरेस्ट सबवेंशन देता है। अगेन इन सब फैसिलिटीज को क्रिएट करने के लिए आप लोन ले सकते हो इस फंड से और आपको इंटरेस्ट सबवेंशन प्रोवाइड किया जाता है। तो कितने परसेंट का है? 1.5, 2, 2.5, 3, नन ऑफ द अबव, ठीक है। अब देखो ऐसे क्वेश्चन के अंदर अगर आप गेस वर्क करोगे, जैसे मैंने आपको कहा कि थ्री परसेंट वाला ऑलमोस्ट बच्चे गेस कर जाते हैं, तो इस केस में भी क्या आंसर थ्री परसेंट है? तो अगर कोई उस तरीके से ब्लाइंड गेस करेगा तो वो गलत हो जाएगा, क्योंकि इस केस में जो इंटरेस्ट सबवेंशन मिलता है वो ढाई परसेंट का मिलता है। तभी कहते हैं कि पेपर में अंधाधुंध तुक्के लगाने का कोई फायदा नहीं होता, क्योंकि नंबर तो क्या मिलने थे, हमारा जो स्कोर है वो नेगेटिव के अंदर चला जाता है। तो गेन तो क्या करना था, हम उल्टा लूज कर बैठते हैं। तो इसीलिए तुक्के लगाना प्रेफरेबल नहीं होता, ठीक है। कई बार सही हो जाते हैं, लेकिन काफी बार ऐसा भी होता है कि वो तुक्के आपके या गेस वर्क आपका वो कंप्लीटली गलत हो जाए, तो उस समय पर वो काफी नेगेटिवली और पुअरली आपके एग्जाम को इम्पैक्ट करता है। तो अगर DIDF की बात करें तो इंटरेस्ट सबवेंशन इसके अंदर मिलता है। अगर आप मिल्क प्रोसेसिंग प्लांट लगा रहे हो, वैल्यू एडिशन कर रहे हो मिल्क के अंदर, चिलिंग फैसिलिटी कोई क्रिएट कर रहे हो, ठीक है। इसमें क्या होता है, ये फंड काम कैसे करता है, नाबार्ड ना मार्केट से पैसा इकट्ठा करेगी, ठीक है, एक पूरा पैसा इकट्ठा करके फंड बना लेगी और उसको फिर एज अ लोन देगी डेयरी कोऑपरेटिव्स को, और उनको क्या दिया जाएगा, ढाई परसेंट का इंटरेस्ट सबवेंशन दिया जाएगा। लोन नाबार्ड डायरेक्टली नहीं देती है, लोन नाबार्ड किसके थ्रू देगी, national dairy development board and national cooperative development corporation के थ्रू देगी, ठीक है। और डिपार्टमेंट और नाबार्ड जो ये ढाई परसेंट का इंटरेस्ट सबवेंशन दे रहा है, नाबार्ड अपनी जेब से नहीं दे रहा, नाबार्ड ये ढाई परसेंट का जो इंटरेस्ट छोड़ रहा है या इंटरेस्ट सबवेंशन जो दे रहा है वो रिकवर करेगा वो department of animal husbandry and dairying से, ठीक है। अल्टीमेटली सरकार ये ढाई परसेंट दे रही है, नाबार्ड नहीं दे रहा। चलो जी आगे बढ़ो। चौथा क्वेश्चन एक्स और वाई वाला क्वेश्चन है, ठीक है। नाबार्ड जैसे एग्जाम्स में तो काफी ज्यादा पूछा जाता है nabard Grade A में। क्वेश्चन क्या कहता है कि देखो जी एक मिशन है जिसको हम बोलते हैं national livestock mission. National livestock mission क्या कहता है कि रूरल पोल्ट्री के अंदर एंटरप्रेन्योर्स को डेवलप करना है, ठीक है। अब ये जो नेशनल लाइवस्टॉक मिशन है ना, इसके अंदर सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो सब्सिडी देती है। तो कितने परसेंट सब्सिडी देती है एक्स और कितने लाख तक की परसेंटेज और कितने लाख तक की, ताकि parent farm, rural hatchery, brooder cum mother unit of production of hatching eggs, ठीक है। और इसके अंदर एक लिमिट भी होती है कि कम से कम ये सब्सिडी किनको दी जाएगी, उन पोल्ट्री फार्म्स को या उन एंटरप्रेन्योर्स को जिनके पास कम से कम हजार पेरेंट लेयर्स एंड चिक्स हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको बताना है कि सबसे पहले एक्स की जगह पर क्या आएगा, यानी कि सरकार कितने परसेंट तक की सब्सिडी देती है नेशनल लाइवस्टॉक मिशन के अंदर रूरल पोल्ट्री को एनकरेज करने के लिए। ऑप्शन ए कह रहा है forty, fifty, seventy, eighty five, none of the above. कई बार सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होती है कि इन क्वेश्चंस के अंदर ये जो थोड़े लंबे क्वेश्चंस हैं, अल्टीमेटली बच्चे को क्वेश्चन समझने में सबसे ज्यादा प्रॉब्लम होती है, ठीक है। एक बार क्वेश्चन को समझ लिया तो उसके बाद फिर ज्यादा दिक्कत नहीं आती है। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा, सबसे पहले आंसर देखो, the right answer will be option B fifty percent, पचास परसेंट सब्सिडी सरकार देगी, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो आ जाएगा वो इसी का कंटिन्यूएशन है। अब आपसे पूछा है कि वाई की जगह पर क्या आएगा, ठीक है। देखो सरकार क्या कहती है, सरकार ने जैसे कहती है हम पचास परसेंट सब्सिडी देंगे up to maximum, up to कितना, उससे ज्यादा नहीं सरकार देगी। जैसे आपका स्विगी के अंदर या जोमेटो के अंदर आप ऑर्डर करते हो ना, आप कूपन कोड लगाते हो तो कूपन कोड में वो लिखा होता है ना भाई फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट है, लेकिन fifty percent discount only up to hundred rupees. अब फॉर एग्जाम्पल अगर आपने तीन सौ रुपए की कोई चीज मंगाई है तो आपका फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट होना चाहिए वन फिफ्टी, लेकिन आपको डिस्काउंट सिर्फ हंड्रेड का ही मिलता है। आपने दो सौ की चीज मंगाई है, फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट होना चाहिए हंड्रेड, आपको हंड्रेड ही मिलता है, ठीक है। तो हंड्रेड वो एक अपर लिमिट सेट कर देते हैं। सिमिलरली इसके अंदर सरकार ने कितने लाख की अपर लिमिट सेट की है, ये क्वेश्चन है। ऑप्शन ए कहता है पच्चीस लाख, बी कहता है पचास, C seventy five, D hundred, E none of the above. तो यहाँ पर क्या सही जवाब होगा? So guys the right answer here will be option A twenty five, ठीक है। ट्वेंटी फाइव लाख जो है वो अपर लिमिट होगी, इससे ज्यादा सरकार सब्सिडी नहीं देगी। सिक्स्थ क्वेश्चन के ऊपर आ जाओ। Rashtriya Gokul mission provides capital subsidy of what percentage for establishment of breed multiplication farm on hub and spoke model. Rashtriya Gokul mission capital subsidy देता है, ठीक है, किस चीज के लिए? अगर आप एक ब्रीड मल्टीप्लीकेशन फार्म सेटअप कर रहे हो, ठीक है, काउस बफेलोज के लिए, तो उस पे कितने परसेंटेज की वो कैपिटल सब्सिडी देता है? पच्चीस परसेंट, पचास परसेंट, पचहत्तर परसेंट, पचासी percent, none of the above, twenty five, fifty, seventy five, eighty five, none of the above. कितने परसेंट की सब्सिडी देती है ब्रीड मल्टीप्लीकेशन फार्म सेटअप करने के लिए? तो यहाँ पर आपका जो सही जवाब होगा दोस्तों वो होगा अगेन फिफ्टी परसेंट। फिफ्टी परसेंट की सब्सिडी जो है वो ऑफर की जाती है by Rashtriya Gokul mission. Okay, so one of the components of the scheme is establishment of breed multiplication farm. ठीक है, हब एंड स्पोक मॉडल क्या होता है? बेसिकली एक हब है जहां से वेरियस कनेक्टिविटीज आप क्रिएट कर रहे हो, ठीक है, मल्टीपल लोगों को साथ में जोड़ रहे हो। पचास परसेंट की कैपिटल सब्सिडी दी जाएगी, मैक्सिमम वैल्यू इसके अंदर भी है दो करोड़ रुपए की, ठीक है, दो करोड़ की मैक्सिमम वैल्यू है एलिजिबल एंटरप्रेन्योर्स को। ओके, और जो एंटरप्रेन्योर्स है जिनको ये पैसा दिया जाएगा उनको ब्रीड मल्टीप्लीकेशन फार्म सेटअप करना है और वो animal husbandry infrastructure development fund के अंदर से इंटरेस्ट सबवेंशन भी जो है उनको मिल जाएगा। ठीक है, पचास परसेंट की कैपिटल सब्सिडी अप टू दो करोड़। सेवेंथ क्वेश्चन के ऊपर आ जाओ जी। राष्ट्रीय गोकुल मिशन दो हज़ार इक्कीस बाईस से पच्चीस छब्बीस तक सरकार पहले ही अप्रूव कर चुकी है, तो इस पांच साल के पीरियड के लिए सरकार ने कितना पैसा राष्ट्रीय गोकुल मिशन को एलोकेट किया है? ये न्यूज बिल्कुल दिसंबर की ताजा न्यूज नहीं है, पुरानी है, लेकिन इस टाइप की न्यूज बार-बार पीआईबी में आती रहती है, लाइंस आती रहती है इनके ऊपर, और पेपर के अंदर भी डेफिनेटली पूछ सकते हैं। सो, कितना पैसा दिया है पांच सालों के लिए? इजी क्वेश्चन है। इन पांच सालों के लिए सरकार ने इसको ट्वेंटी फोर हंड्रेड करोड़ रुपीस ऑफर किए हैं। एट्थ क्वेश्चन पे आ जाओ, जो लास्ट क्वेश्चन है हमारे इस पर्टिकुलर लेक्चर का। दिसंबर दो हज़ार बाईस की अगर हम बात करें, कौन सी स्टेट है इंडिया में जिसके मैक्सिमम जीआई टैग्स हैं? मैक्सिमम जीआई टैग्स हैं कौन सी स्टेट के पास इंडिया के अंदर? A Karnataka, B Tamil Nadu, C UP, D Kerala, E none of the above. अभी जीआई टैग्स वाला न्यूज में था ना, हमने एक दो वीडियो पहले वो जीआई टैग्स जो नए अनाउंस हुए हैं वो भी डिस्कस किए थे। तो सबसे ज्यादा जीआई टैग्स कौन सी स्टेट के पास हैं दोस्तों? सबसे ज्यादा जीआई टैग्स हैं कर्नाटका के पास। किसके पास है? कर्नाटका के पास सबसे ज्यादा जीआई टैग्स आपके हैं। ओके, चलिए, so this was the last question guys, and I hope आप लोगों को मजा आया होगा। ये लेक्चर्स आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जितनी एग्रीकल्चर की प्लेलिस्ट हैं सारी चार्ट जाओ, बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग वीडियोस मैं बनाता नहीं हूँ तो बहुत ज़्यादा टाइम आपका लगेगा नहीं, और फास्ट चलते हैं हम लेक्चर्स के अंदर काफ़ी। ये देखो, ये लेक्चर्स यूट्यूब पे बनाए ही इस सेंस से जा रहे हैं कि इनको थोड़ा सा फास्ट रन किया जाए। ओके, तो कोशिश करो जितना हो सके इन वीडियोस को देखो, एंड अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो कर लो ताकि अपडेट्स मिलते रहें। टेलीग्राम को आप ज्वाइन कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, till then take care and bye.